हेलो जय हिंद साथियों, आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल सक्सेस प्लेटफॉर्म 2591 पे स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आरबीडी के सेट नंबर तीन को डिस्कस करेंगे, जिसके अंतर्गत जीके, जीएस और करंट अफेयर्स प्रश्न को यहाँ पे सॉल्व किया जाएगा। तो साथियों, अगर आप इस चैनल के साथ पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें, ताकि उन तमाम अभ्यर्थी जो कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें इस चैनल के माध्यम से मदद मिल सके। और साथियों, अगर बात की जाए बिहार एसएससी की, तो कुल डेढ़ सौ नंबर के यहाँ पे प्रश्न पूछे जाते हैं जीके, जीएस, करंट अफेयर्स। इसके अलावा मैथ और रीजनिंग, जो कि सभी विद्यार्थियों को मैं बार-बार यह रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मैथ और रीजनिंग के प्रश्न को साथियों बिल्कुल भी हल्का नहीं लेंगे, यही आपका सिलेक्शन करवाएगा, इसी से आपका सिलेक्शन का निर्धारण होगा। क्योंकि मैथ और रीजनिंग ही देखिएगा फैक्टर होगा सिलेक्शन में। तो साथियों, बिना एक पल की देरी किए हम लोग बढ़ते हैं प्रश्नों की तरफ। उससे पहले आप लोग बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेंगे और साथ ही साथ ऑल नोटिफिकेशन को ऑन भी कर लेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। सिंधु घाटी की सभ्यता की अधिकतर मुहरें निर्मित थी, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता की जो मुहरें थी साथियों वह सेलखड़ी की बनी होती थी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या दो, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे? तो साथियों, जैन धर्म में कुल 24 तीर्थंकर हुए थे और चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर आपके महावीर हुए थे। महावीर जो थे वह चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर हुए थे। साथियों, कलर चेंज कर देते हैं क्योंकि यह थोड़ा सा लाइट है। और इसके जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर जो है वह साथियों पार्श्वनाथ थे। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर बात करें पार्श्वनाथ की, तो पार्श्वनाथ काशी के इक्ष्वाकु वंशीय शासक अश्वसेन के पुत्र थे। यह जो थे, इनके पिता का नाम साथियों अश्वसेन था। अश्वसेन के यह पुत्र थे। इनका ये पार्श्वनाथ की बात करें तो इनका जन्म 872 में वाराणसी में हुआ था इनका जन्म। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन। तीसरे नंबर में प्रश्न में कह रहा है कि भारत का बिस्मार्क निम्न में से किसे कहा गया है? साथियों, सरदार पटेल को भारत का बिस्मार्क कहा गया है। ऐसा इसलिए जिस तरीके से जर्मनी के एकीकरण में बिस्मार्क का अमूल्य या बहुमूल्य योगदान रहा है, उसी तरीके से सरदार पटेल के द्वारा कुल 550 से अधिक या 550 तक के रियासत थे, ठीक है, रियासत, उन रियासतों को इकट्ठा किया गया था। इकट्ठा कर कर के सरदार पटेल ने इंडिया यानी कि भारत की नींव रखी थी। इसीलिए साथियों सरदार पटेल को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है।
प्रश्न संख्या चार, नील की खेती से संबंधित आंदोलन कौन सा था? तो साथियों नील की खेती से संबंधित आंदोलन साथियों चंपारण सत्याग्रह था और यह साथियों राजकुमार शुक्ल जो कि वहाँ के एक किसान थे, ठीक है, राजकुमार शुक्ल वह जो थे वह किसान चंपारण के किसान थे। उन्हीं के रिक्वेस्ट पर, उन्हीं के विनती पर साथियों महात्मा गांधी चंपारण सत्याग्रह किया था। इसलिए चूँकि साथियों इसे तीन कठिया प्रणाली भी कहा जाता है, चूँकि जो नील की खेती करने के लिए अंग्रेजों द्वारा जो है वहाँ के किसानों को बाध्य किया जाता था। बीस साथियों बीस का तीन तिहाई यानी कि तीन कठिया, ठीक है, तीन कठिया प्रथा इसे कहा जाता था। और यह साथियों इसके अलावा हम बात करेंगे यह आपका चंपारण सत्याग्रह की, तो यह 1917 में हुआ था। डेट के हिसाब से बात करेंगे तो 10 अप्रैल 1917 को यह चंपारण सत्याग्रह हुआ था। प्रश्न संख्या पाँच, निम्नलिखित में से कौन से प्रेसिडेंसी शहर अंग्रेजों भारत में स्थापित किए थे? प्रेसिडेंसी शहर की अगर बात करें तो इसकी स्थापना अंग्रेजों के द्वारा इसलिए की जाती थी कि इन प्रेसिडेंसी के माध्यम से शासन करना उनके द्वारा आसान होता था। और साथियों इन्होंने बॉम्बे, बंगाल और मद्रास इन तीन प्रेसिडेंसियों की स्थापना की थी। यह जो बंगाल प्रेसिडेंसी हुआ करता था वह ब्रिटिश भारत का एक उपनिवेशित क्षेत्र था जो अविभाजित बंगाल से बना था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोलह सौ उनचालीस में मद्रास प्रेसिडेंसी की स्थापना की थी। प्रश्न संख्या छः, स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह किस शहर में हुआ था? तो साथियों तो स्वतंत्रता संग्राम का अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह यानी कि सैनिक विद्रोह साथियों मेरठ में हुआ था। यह एक तरह से सिपाही विद्रोह था और इसका प्रमुख कारण था ब्रिटिशों द्वारा प्रयोग में किया गया चर्बी वाला कारतूस। इस चर्बी वाले कारतूस को चाहे हिंदू सैनिक हो अथवा मुस्लिम सैनिक, इन्हें क्या करना था, पहले मुंह से इन्हें काटना पड़ता था। उसका, उसका जो है एक चमड़ा का लेयर बना रहता था, उसको मुंह से काट के तब इस कारतूस को बंदूक में भरना पड़ता था। तो साथियों यह अफवाह फैली थी कि इसमें गाय और सुअर के चर्बी का यूज किया गया है, प्रयोग किया गया है। अगर गाय की बात करें तो इससे हिंदू के धर्म के खिलाफ साथियों साजिश बताई गई और सुअर जो है वह सुअर जो है वह मुस्लिम इससे घृणा करते थे। तो इन्हें लगा कि भाई अंग्रेज़ों के द्वारा हमारे धर्म में हस्तक्षेप किया जा रहा है। और इसकी शुरुआत आपको मेरठ के बैरकपुर छावनी से हुई, जो कि वहाँ किए थे इसका विद्रोह मंगल पांडे नामक एक सैनिक के द्वारा, एक सिपाही के द्वारा इसका विद्रोह किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, साथियों, सातवें नंबर प्रश्न में है कि अठारह सौ सत्तावन क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? उस समय भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग हुआ करते थे। इनका कार्यकाल साथियों अठारह सौ छप्पन से बासठ था। इन्हीं के समय अठारह सौ अंठावन का एक्ट पास हुआ था। अंठावन सौ अठारह सौ अंठावन का एक्ट जो है वह लॉर्ड कैनिंग के समय ही पारित किया गया था। इसके अनुसार गवर्नर ऑफ जनरल इंडिया को क्या किया गया था? वायसराय बना दिया गया था। यानी कि governor of general of India जो होते थे, यानी कि गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, उसे क्या बना दिया गया? वायसराय घोषित कर दिया गया था। प्रश्न संख्या आठ। आठवें नंबर प्रश्न में साथियों पूछा गया है कि फ्रांस में आतंक का राज किसके शासनकाल को कहा जाता है, यानी कि कहते हैं। फ्रांस में आतंक का राज जो है वह रॉबस्पियर के शासनकाल को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी। रॉबस्पियर जो था साथियों, उसने क्या किया था? एक दंड सख्त नीति वहाँ के लिए बनाई थी। इन्होंने कुलीन पादरी, अन्य राजनीतिक दलों के सदस्य, इन सभी को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया था। अगर कोई दोषी पाता था तो उसका सिर कलम कर दिया जाता था, यानी कि सिर धड़ से अलग कर दिया जाता था। और जो महंगे आटे थे उन पर इनके द्वारा पाबंदी भी लगा दिया गया था। तो फ्रांस के आतंक का राज जो है वह रॉबस्पियर के शासनकाल को कहा जाता है। प्रश्न संख्या नौ, कल्चरल रेवोल्यूशन के समय कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का प्रमुख कौन हुआ करता था? तो उस दौरान माओ जेडोंग थे। माओ जेडोंग जो थे वह कल्चरल रेवोल्यूशन के समय कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के प्रमुख नेता हुआ करते थे। इसके नेतृत्व में चीन की क्रांति सफल हुई थी और यह संसार के सबसे प्रभावशाली व्यक्ति में गिने जाते हैं। माओ जेडोंग जो है, माओ जेडोंग, वह चीन के राष्ट्रपति भी रह चुके हैं। प्रश्न संख्या दस, दसवें नंबर प्रश्न है कि संविधान सभा के द्वारा भारत के राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप डैश को अपनाया गया था। तो इस राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को साथियों 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया था। हमारा राष्ट्रीय ध्वज साथियों तीन रंग की क्षैतिज क्षैतिज पट्टियों के बीच में है और साथियों लंबाई चौड़ाई का अनुपात आप जानते हैं तीन अनुपात दो के रेशियो में है। और साथियों पिंगली पिंगली वेंकैया के द्वारा इसको डिजाइन किया गया है। ठीक है, वेंकैया वेंकैया के द्वारा इसे डिजाइन किया गया है। प्रश्न संख्या ग्यारह, ग्यारह नंबर प्रश्न में साथियों पूछा गया है कि धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्दों को भारतीय संविधान में संशोधन करके किस प्रस्ताव के अंतर्गत जोड़ा गया था? तो साथियों इसे बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसे जोड़ा गया था और इस संशोधन को स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर लागू किया गया था, बनाया गया था। और इसे साथियों बयालीसवें संविधान संशोधन की बात करें तो इसे लघु संविधान के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या बारह, स्वतंत्रता, समता और बंधुता के आदर्श किस देश के संविधान से लिया गया है? तो इसको साथियों फ्रांस के संविधान से लिया गया है। प्रश्न संख्या तेरह, भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में निम्न में से कौन सी भाषा को मान्यता प्राप्त नहीं हुई है? साथियों अंग्रेजी को जो है इसमें मान्यता नहीं दी गई है। आठवीं अनुसूची भारत की भाषाओं से संबंधित है और इसमें कुल 22 भारतीय भाषाओं को शामिल किया गया है। सन 1922 ईस्वी में कोंकणी भाषा, मणिपुरी भाषा और साथ ही साथ नेपाली भाषा को इस अनुसूची में जोड़ दिया गया था। इसके बाद 2003 में बोडो भाषा, डोगरी भाषा, मैथिली भाषा और साथ ही साथ संथाली भाषा को भी इस अनुसूची में शामिल किया गया था। तो साथ ही साथ अगर हम बात करेंगे इस प्रश्न का तो क्या हो जाएगा, भारत का जो संविधान का आठवीं अनुसूची था उसमें अंग्रेजी को क्या किया गया था, शामिल नहीं किया गया था, उसको मान्यता प्रदान नहीं हुआ था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्यों को किस वर्ष सम्मिलित किया गया था? तो मौलिक कर्तव्य को साथियों 1976 में, जो कि बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उसके द्वारा इसे शामिल किया गया था। मौलिक कर्तव्यों को जो है साथियों बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से इसमें सम्मिलित किया गया था। और यह बयालीसवां संविधान संशोधन जो था वह सरदार स्वर्ण सिंह के समिति के सिफारिश पर तैयार किया गया था अथवा निर्मित किया गया था। संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए के तहत इसे इक्यावन ए कहिए अथवा क कहिए, इसके तहत इसे शामिल किया गया था। प्रश्न संख्या पंद्रह, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य में द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है साथियों? देखिए तमिलनाडु में साथियों द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है, जबकि उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक यहाँ पे साथियों द्विसदनीय जो है वह विधानमंडल उपलब्ध है, पाया गया है। भारत की बात करें तो भारत में कुल साथियों छः जो है छः राज्य, उन छः राज्यों में द्विसदनीय विधानमंडल है। वह कौन सा राज्य है साथियों? एक आपका कर्नाटका है, ठीक है, दूसरा आपका आंध्र प्रदेश है, एपी आंध्र प्रदेश, ऐसा नहीं कि अरुणाचल प्रदेश आप समय आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, तेलंगाना है साथियों, तेलंगाना है और साथ ही साथ महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र। लिखने में थोड़ा सा साथियों परेशानी होता है। महाराष्ट्र है और यूपी और उसके बाद हम लोग हैं जैसे कि बिहार, ठीक है। यह छह राज्यों में द्विसदनीय जो है वह विधानमंडल होता है, यानी कि द्विसदनीय विधानमंडल यहाँ पे पाया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सोलह, राज्यसभा की अधिकतम सदस्य संख्या क्या है साथियों? तो यहाँ पे अधिकतम सदस्य संख्या ढाई सौ हो सकती है। वर्तमान में अगर बात करें साथियों तो 245 है, 233 आपका निर्वाचित हो जाएगा, ठीक है, 233 आपका निर्वाचित हो जाएगा और 12 आपका मनोनीत हो जाएगा, ठीक है, मनोनीत। और इसे आप ऐड करेंगे दो सौ दो सौ तैंतीस और बारह को, तो 245 जो है अभी वर्तमान में है और अधिकतम संख्या को इसको 250 तक बढ़ाया जा सकता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सत्रह। सत्रह नंबर प्रश्न में कह रहा है कि पंचायती राज व्यवस्था कब संवैधानिक बनी थी? तो साथियों यह जो है उन्नीस सौ बिरानवे में, ठीक है, उन्नीस सौ बिरानवे में इसे संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ था। पीवी नरसिम्हा राव सरकार के द्वारा यह संवैधानिक व्यवस्था लागू की गई थी। भारत में पंचायती राज प्रथम बार 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को वहाँ के तत्कालिक प्रधानमंत्री यानी कि भारत के तत्कालिक प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा राजस्थान के नागौर जिले में लागू किया गया था। प्रश्न संख्या 18, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। साथियों प्रश्न है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग भारत में कब स्थापित है, यानी कि किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो इसे साथियों राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना भारत सरकार के द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। इसके प्रथम अध्यक्ष जो थे वह रंगनाथ थे। इसके प्रथम अध्यक्ष रंगनाथ थे। यह वैधानिक संस्थान बॉडी है। यह सदन के अधिनियम के बाद बनी है। प्रश्न संख्या 19, सुरक्षित पेयजल अधिनियम के अनुसार सार्वजनिक जल आपूर्ति प्रणाली की बुनियादी परिभाषा है। कोई भी जल प्रणाली जो मानव खपत के लिए पानी की आपूर्ति इनके लिए करती है। तो किनके लिए साथियों? इस कंडीशन में अगर आप पढ़ेंगे तो देखिए पंद्रह सेवा कनेक्शन या पच्चीस आदमियों को वर्ष में साठ दिन से अधिक, इसके लिए साथियों यह सुविधा उपलब्ध कराया गया है। सुरक्षित पेयजल अधिनियम जो है उसके अनुसार जो सार्वजनिक जल आपूर्ति प्रणाली है उसके बुनियादी परिभाषा के लिए कोई भी जल प्रणाली को जो मानव खपत के लिए पानी की आपूर्ति पंद्रह सेवा कनेक्शन अथवा पच्चीस आदमियों को वर्ष में साठ दिन से अधिक के लिए करवाती है या उपलब्ध करती है। प्रश्न संख्या बीस, नेपच्यून के अलावा अन्य किस ग्रह को नीला ग्रह कहा जाता है? तो साथियों पृथ्वी की अगर बात करें साथियों तो पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी का अगर 29% भाग को देखेंगे तो साथियों यह महाद्वीपों और द्वीपों से युक्त भूमि है। इकहत्तर प्रतिशत जो है वह पानी से भरा हुआ यह क्षेत्र है, यानी कि इसका इकहत्तर प्रतिशत भाग जो है वह पानी के साथ कवर करता है। इसलिए साथियों इसे नीला ग्रह के नाम से जानते हैं। प्रश्न संख्या इक्कीस, इक्कीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसका सही मेल नहीं है, इसमें से गलत है साथियों। तो देखिए बर्मिंघम इंग्लैंड में पड़ता है, ठीक है, तो फ्रांस यहाँ से गलत है। ओसाका जापान सही है, लंकाशायर ब्रिटेन सही है, सेलम साथियों भारत यह भी सही है, जबकि बर्मिंघम का फ्रांस आपका राइट सुमेलित नहीं है। यह ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। प्रश्न संख्या बाईस, बाईस नंबर प्रश्न में कह रहा है कि वह गुण जिस कारण से कोई पदार्थ वायुमंडल की नमी को सोख लेता है, एब्जॉर्ब करता है, उसे क्या कहा जाता है साथियों? तो उसे जो है प्रस्वेदन कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। वैसा गुण, वैसा लक्षण जिसके कारण कोई पदार्थ वायुमंडल की नमी को, ह्यूमिडिटी को ऑब्जर्व करता है, सोख लेता है, उसे प्रस्वेदन कहा जाता है। इसके कारण ही पृथ्वी पर वर्षा संभव हो पाती है। इसी के, इसी प्रक्रिया के कारण वर्षा जो है संभव हो पाती है। प्रश्न संख्या तेईस, मुंबई हाई किससे संबंधित है? मुंबई हाई का संबंध जो है वह पेट्रोलियम से है साथियों। यह अरब सागर में स्थित है। मुंबई हाई कहाँ है आपको? अरब सागर में है साथियों, ठीक है। यह अरब सागर में स्थित है और यह पेट्रोलियम से संबंधित है। इसे 1976 में खोजा गया था। यह ओएनजीसी के अधीन है, ठीक है, ओएनजीसी के कंट्रोल पे है, इसी के अधीन है ये। तेल तेल संचालन की अगर बात करेंगे तो भारत के तेल और प्राकृतिक गैस निगम ओएनजीसी के द्वारा ही चलाया जाता है, जिसे oil oil and natural gas supplier या जो भी कहा जाता है, कॉरपोरेशन, ठीक है ना, ओएनजीसी, ठीक है, oil and natural natural gas corporation कहा जाता है, कॉरपोरेशन, ठीक है। इसके नाम से ओएनजीसी का फुल फॉर्म होता है, इसी के नाम से इसे जानते हैं। प्रश्न संख्या 24, स्वेज नहर भूमध्य सागर को जोड़ती है साथियों, प्रश्न पूछा गया है, लाल सागर से जोड़ती है। स्वेज नहर जो है वह भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है।
यह अफ्रीका और एशिया के बीच की सीमा को विभाजित विभाजित करती है, यानी कि अलग करती है। यह दक्षिण अटलांटिक और दक्षिणी भारतीय महासागर से बचते हुए अरब सागर से लंदन की यात्रा दूरी को क्या करता है? शॉर्ट करता है, कम करता है। प्रश्न संख्या 25, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बनी है? तो साथियों यह जो है कृष्णा नदी पर बनी है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यह साथियों है कहाँ पे? तो तेलंगाना में है। यह तेलंगाना में है और साथियों कृष्णा नदी पर निर्मित है। और साथियों यह बना था 1966 में। प्रश्न संख्या 26, मयूराक्षी परियोजना किससे संबंधित है? साथियों इसका संबंध जो है वह पश्चिम बंगाल से है और यह साथियों मयूराक्षी नदी पर बना है। कहाँ पे बना है? मयूराक्षी नदी पर यह निर्मित है। प्रश्न संख्या 27, वनस्पति जो विषुवत रेखीय वनों से संबंधित नहीं है उसे क्या कहते हैं साथियों? साथियों उसे अकेसिया कहा जाता है। ठीक है, ओकेसिया वनस्पति विषुवत रेखीय वनों से संबंधित नहीं होता है। महोगनी, रोजवुड और आयरनवुड जो वनस्पति है वह विषुवत विषुवत रेखीय वन से इसका इसका विषुवत रेखीय वन से संबंध होता है। विषुवत विषुवत रेखीय यहाँ पे लिखा भी हुआ है, इससे इसका संबंध होता है, जबकि आसिकिया का इससे संबंध नहीं होता है साथियों। प्रश्न संख्या 28, ऐसे बागान जहाँ बिक्री के लिए एक नगद फसल उगाई जाती है उसे डैश के रूप में जाना जाता है। तो साथियों रोपण कृषि के रूप में उसे जाना जाता है। रोपण कृषि जो है वह उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में की जाने वाली कृषि है, एग्रीकल्चर है। यह व्यावसायिक कृषि का ही एक स्वरूप होता है, एक रूप होता है अथवा एक प्रकार होता है, जहां फसलों को लाभ के लिए कृषि का कार्य किया जाता है, इसे साथियों रोपण खेती कहा जाता है। प्रश्न संख्या 29, भारत निम्नलिखित में से दुनिया में किसका सबसे बड़ा उत्पादक और साथ ही साथ उपभोक्ता भी है साथियों? तो भारत पूरे दुनिया में, पूरे विश्व भर में मक्का का सबसे बड़ा उत्पादक और साथ ही साथ उपभोक्ता है। प्रश्न संख्या 30, दुनिया का तीसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है साथियों? तो प्रथम स्थान पर हमारा भारत आ गया, दूसरा पर चाइना आ गया और साथियों तीसरी की अगर बात करें तो यह हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। प्रश्न संख्या 31, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जिसे सीएसओ कहा जाता है साथियों, उसका मुख्य कार्य क्या होता है? साथियों उसका मुख्य कार्य होता है राष्ट्रीय आय के अनुमान का संग्रह करना।
सीएसओ का मुख्य कार्य जो है वह राष्ट्रीय आय का जो अनुमान है, आकलन है, उसका संग्रहण करना है। सीएसओ के द्वारा ही थोक मूल्य सूचकांक और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, जिसे कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कहते हैं, और साथियों होलसेल प्राइस इंडेक्स कहते हैं, ठीक है, होलसेल प्राइस इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, यह जो है साथियों सीएसए के द्वारा ही इसे जारी किया जाता है। प्रश्न संख्या बत्तीस, भारत में पूंजी खाते की परिवर्तनीयता पर कौन सी समिति बनी है या बनाई गई है? साथियों इसके लिए तारापोर समिति गठित की गई है अथवा बनाई गई है। यह बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा एस एस तारापोर की अध्यक्षता में गठित समिति है, जिसे उन्नीस सौ छियानवे में कुछ निश्चित दशाओं में या कुछ निश्चित कंडीशन के साथ पूर्ति पर क्रमिक ढंग से पूंजी खाते में परिवर्तन करने की सिफारिश का इसमें जिक्र किया गया है साथियों, अथवा उल्लेख किया गया है। प्रश्न संख्या तैंतीस, निम्न में से कौन सा मंडल उत्तर मध्य रेलवे का हिस्सा नहीं है? इसमें से कौन सा मंडल जो है वह उत्तर मध्य रेलवे का साथियों हिस्सा नहीं है पूछा गया है। तो साथियों कोटा मंडल, कोटा मंडल की अगर बात करें साथियों यह पश्चिम मध्य रेलवे का हिस्सा है। आपसे पूछा गया है उत्तर मध्य रेलवे का हिस्सा नहीं है, तो यह आपको कोटा मंडल जो है साथियों यह पश्चिम, यह पश्चिम रेल मंडल का हिस्सा है। इसके अलावा इलाहाबाद मंडल, आगरा मंडल और झांसी मंडल साथियों यह उत्तर मध्य रेलवे का हिस्सा है। प्रश्न संख्या चौंतीस, वह द्वीप जिस पर चार्ल्स डार्विन ने फिनिंज पर जैव विकास के संदर्भ में अध्ययन किया था, तो वह द्वीप है साथियों गालापेगोस द्वीप। नाम थोड़ा सा अजीब है, याद भी रहेगा। गालापेगोस द्वीप जो है वहाँ पर चार्ल्स डार्विन के द्वारा फिजेंस पर जैव विकास के संदर्भ में यहाँ पे स्टडी किया गया था। गालापेगोस द्वीपीय क्षेत्र में दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप की मुख्य भूमि के पश्चिम तट पर लगभग 600 मील की दूरी पर यह स्थित है। प्रश्न संख्या 35, विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो साथियों इसे प्रत्येक साल 15 मार्च को मनाया जाता है। इस दिवस को मनाए जाने का प्रमुख उद्देश्य है ग्राहकों को किसी भी प्रकार के धोखाधड़ी से बचाने और उसके विषय में उन्हें जागरूक करने से है। प्रश्न संख्या 36, साथियों आप वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे, मेरे एफर्ट के लिए आपके तरफ से एक लाइक तो बनता ही है, मुझे मोटिवेट करने के लिए आपके लाइक की ज़रूरत होती है, तो बिल्कुल भी साथियों इसमें कंजूसी नहीं करेंगे, भर के लाइक कीजिए। प्रश्न संख्या 36, महाराष्ट्र के पोला त्यौहार में किस जानवरों की पूजा की जाती है? तो महाराष्ट्र में यह पोला त्यौहार होता है, उसके दौरान साथियों बैलों को सजाया जाता है, बैल की यहाँ पे पूजा की जाती है। प्रश्न संख्या सैंतीस, लार्वा के कुछ उग्र परिवर्तनों के द्वारा वयस्क में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं साथियों? तो इसे कायांतरण कहते हैं।
वह जो है कायांतरण की बात करें तो वह जनन जिसमें केवल एक ही जीव भाग लेता है अलैंगिक जनन कहते हैं। और लार्वा का जो है उसमें वयस्क जंतु में इसको बदलने की प्रक्रिया क्या कहते हैं? कायांतरण कहते हैं। प्रश्न संख्या अड़तीस, प्रोटीन संश्लेषण होता है। प्रोटीन संश्लेषण राइबोसोम में होता है, इसी का काम होता है ना साथियों, राइबोसोम का काम होता है प्रोटीन का निर्माण करना। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A ribosome. Ribosome की अगर बात करें तो 1955 में रोमानिया के जीव वैज्ञानिक जॉर्ज प्लांडे ने राइ राइबोसोम की खोज की थी। जॉर्ज प्लांडे के द्वारा राइबोसोम की खोज किया गया था और इसके लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। प्रश्न संख्या उनचालीस, हड्डी और पेशी को जोड़ता है। हड्डी और पेशी को कौन जोड़ता है? कंडरा जोड़ता है। ऑप्शन नंबर बी। पेशी एक अस्थि से निकलती है जो उसकी मूल बिंदु कहलाती है तथा दूसरी अस्थि पर क्या रहता है? कंडरा के द्वारा इसमें क्या होता है? ज्वाइंट होता है या लग जाता है, जो उसकी चेष्टा बिंदु कहलाती है। प्रश्न संख्या चालीस, मानव पित्त यानी कि बाइल जो कि पीले हरे रंग का एक तरल है, इसकी प्रकृति क्या होती है? क्षारीय होती है। ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न संख्या इकतालीस, रक्त परिवहन तंत्र की व्याख्या किसने दी थी? तो इसको साथियों दिया गया था विलियम हार्वे के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या बयालीस, बयालीस नंबर प्रश्न में कह रहा है कि मानव खोपड़ी में मध्य कान के अलावा कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? साथियों कुल बाईस होती है। Option number B, option number sorry साथियों ए। प्रश्न संख्या तैतालीस, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन आपातकाल का हार्मोन है? साथियों इसे उड़ो या लड़ो हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। यह है साथियों एड्रेनलिन, ठीक है, एड्रेनलिन जो है हार्मोन, इसे आपातकाल का हार्मोन अथवा उड़ो या लड़ो हार्मोन के नाम से जाना जाता है। एड्रेनलिन हार्मोन जो है वह अधिवृक्क ग्रंथि के मेडुला के साथ साथ केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के न्यूरॉन्स में स्रावित होता है, इसलिए इस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन या इमरजेंसी हार्मोन के नाम से जाना जाता है, क्योंकि क्या करता है, यह त्वरित प्रक्रिया की शुरुआत करता है जिससे व्यक्ति को तनाव से लड़ने और सोचने समझने में मदद मिलती है। प्रश्न संख्या चौवालीस, ट्रिपल एंटीजन किन तीन रोगों से बचाता है? तो साथियों यह काली खांसी, टेटनस और डिप्थीरिया के रोकथाम में यह ट्रिपल एंटीजन, एंटीजन जो है वह सहायक होता है। प्रश्न संख्या पैंतालीस, वह गैस जिसके कारण भोपाल गैस दुर्घटना हुई थी, तो साथियों इस भोपाल गैस दुर्घटना में मिथाइल आइसोसाइन जो है, मिथाइल आइसोसाइनेट यह लीक हुआ था, जिसमें लाखों लाख लोग मारे गए थे। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या छियालीस, इनमें से कौन सी साथियों एक मौलिक इकाई नहीं है? तो मीटर साथियों लेंथ को मापता है, किलोग्राम वजन को मापता है, केल्विन जो है टेम्परेचर को मापता है, और क्यूबिक मीटर की अगर बात करेंगे साथियों तो यह क्या होता है, आयतन का ऐसा इकाई होता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या सैंतालीस, निम्नलिखित में से सदिश राशि कौन सी है? सदिश राशि जिसमें दिशा और परिमाण दोनों होते हैं, तो क्या हो जाएगा? वेग साथियों, वेग में दिशा भी होता है और साथ ही साथ परिमाण भी होता है, और इसे ही हम सदिश राशि के नाम से जानते हैं। प्रश्न संख्या अड़तालीस, निम्न में से किस वस्तु का जड़त्व अधिकतम होगा? साथियों यहाँ पे एक गेंद की बात कर रहा है, एक ट्रक की बात कर रहा है, एक साइकिल की बात कर रहा है और एक रेलगाड़ी है। तो रेलगाड़ी में सबसे अधिक जो है साथियों जड़त्व होता है। ऐसा इसलिए कि जब कोई वस्तु जो है वह गतिशील रहता है तो वह क्या चाहता है, गतिशील रहना ही चाहता है, ठीक है। और साथियों गेंद, एक ट्रक और एक साइकिल में सबसे ज़्यादा जो है साथियों रेलगाड़ी का जड़त्व होता है। प्रश्न संख्या उनचास, यदि एक वस्तु पर 60 न्यूटन का बल आरोपित होता हो और वस्तु 10 मीटर विस्थापित होती हो तो कार्य कितना होगा? तो साथियों कार्य बराबर होता है, आप जानते होंगे, बल इंटू विस्थापन, बल इंटू बल इंटू विस्थापन होता है। तो बल आपका 60 न्यूटन दिया हुआ है और विस्थापन साथियों 10 मीटर है, तो कितना हो जाएगा, 600 जूल हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। प्रश्न संख्या 50, 50 नंबर प्रश्न में साथियों कह रहा है कि यातायात सिग्नलों में लाल बत्ती का प्रयोग किया जाता है। ऐसा इसलिए साथियों चूंकि इसका तरंगदैर्घ्य सबसे अधिक होता है और यह दूर से ही दिखाई दे जाता है, ठीक है, यानी कि लंबी दूरी से देखी जा सकती है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या इक्यावन, फ़ारेनहाइट में जल का क्वथनांक कितना होता है? फ़ारेनहाइट स्केल पे जल का क्वथनांक 212 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या बावन, बावन नंबर प्रश्न में कह रहा है कि विभिन्न रंगों के समूह को, विभिन्न रंगों के समूह को जो है साथियों वर्ण पट्टी कहा जाता है, जिसमें बहुत सारे रंग सम्मिलित होते हैं उसे वर्ण पट्टी कहा जाता है। प्रश्न संख्या तिरपन, प्रत्यावर्ती धारा की अगर बात करें तो प्रत्यावर्ती धारा में साथियों धारा की दिशा और धारा का मान दोनों बदलते हैं। देखिए साथियों यहाँ लिख देते हैं, दिशा भी बदलेगा और साथियों इसका जो है धारा है ना, धारा की दिशा और मान दोनों जो है साथियों चेंज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न संख्या चौवन, पल्सर होते हैं। पल्सर साथियों क्या होते हैं? पल्सर जो है वह तेजी से घूमने वाले न्यूट्रॉन तारे होते हैं, ऑप्शन नंबर सी, जो कि अपने चुंबकीय ध्रुव से बाहर विद्युत चुंबकीय विकिरण के किरणों का उत्सर्जन करते हैं। प्रश्न संख्या पचपन, कैथोड किरण ट्यूब किसका भाग है? साथियों, यह जो कैथोड किरण, कैथोड किरण ट्यूब जो है वह जो है आपका टेलीविज़न सेट का जो है वो भाग है। ऐसा इसलिए कि क्योंकि यह जो होता है यह फॉर्स फास्फोरसेट स्क्रीन पर चित्र को यानी कि पिक्चर को प्रदर्शित करने के लिए बीम को जोड़ दिया जाता है इसमें। तो साथियों, जब साथियों चित्र की बात आ रही है तो चित्र किस पे दिखाया जाएगा? टेलीविज़न पे ना, तो टेलीविज़न से इसका संबंध है। प्रश्न संख्या छप्पन, परमाणु के केंद्रक के चारों ओर वृत्ताकार पथ में इलेक्ट्रॉन बिना ऊर्जा खोए हुए घूमते हैं। यह किस वैज्ञानिक के द्वारा बतिया, बताया गया है अथवा प्रूव किया गया है साथियों? तो इसे बताया है बोहर ने। बोहर महोदय के द्वारा जो है साथियों उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तेरह में बताया गया कि एक परमाणु या का द्रव्यमान जो होता है उसके नाभिक के अंदर होता है। परमाणु का जो द्रव्यमान होता है उसके नाभिक के साथियों अंदर होता है तथा इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर जो है क्या करता है, चक्कर काटता है, घूमते रहता है। प्रश्न संख्या संतावन, निम्न में से कौन सा क्रम सापेक्ष साइज को स्पष्ट दिखाता है? अगर बात करें साथियों तो यहाँ पे लिथियम, सोडियम और यहाँ पे पोटेशियम, यह जो है साथियों क्या कर रहा है, सापेक्ष साइज को क्लियर दिखाता है, क्लियर अधिक बेहतर दिखाता है, सापेक्ष दिखाता है। प्रश्न संख्या अंठावन, सभी अम्लों का साझा तत्व है। सभी अम्ल का साझा तत्व कौन सा है साथियों? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन एक ऐसा तत्व है जो कि सभी अम्लों का साझा तत्व होता है। यह एक जैसे धर्म है, इसमें कोई गंध या कोई स्वाद, कोई टेस्ट इसमें और कोई इसका रंगहीन नहीं होता, यानी कि इसको आप बोलते हैं रंगहीन, गैसहीन इसको बोला जाता है। यह सबसे हल्का तत्व होता है जिसकी परमाणु संख्या जो है एक होती है। प्रश्न संख्या अंठावन या उनसठ, उनसठ नंबर प्रश्न साथियों, सोने और मोलिब्डेनम सतह पर एन एच थ्री का अपघटन अभिक्रिया के लिए एक उदाहरण है। क्या चीज़ साथियों है? देखिए, सोना या मोलिब्डेनम अणुओं के द्वारा कवर किया जाता है और उत्पाद के गठन के समय भी इसकी एकाग्रता बनी रहती है। तो इस प्रकार यह शून्य क्रम प्रतिक्रिया का उदाहरण है। शून्य क्रम यानी कि ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न संख्या साठ, ग्लूकोज का ऑक्सीकरण है। ग्लूकोज का ऑक्सीकरण क्या है? एक ऊष्माक्षेपी प्रक्रम है। ग्लूकोज या श्वसन कार्य ऑक्सीकरण गर्मी ऊर्जा की एक विशाल मात्रा का उत्पादन करता है। प्रश्न संख्या इकसठ, रासायनिक परिवर्तन के साथ क्या होते हैं साथियों? जब रासायनिक परिवर्तन होता है तो उसके साथ नए प्रकार के पदार्थ का निर्माण भी होगा, निकाय की एंथैल्पी में परिवर्तन होगा, पदार्थ के रासायनिक गुण में भी यानी कि उसके जो है क्वालिटी में भी परिवर्तन होगा, चेंजेज होगा। तो इस प्रकार से सारे के सारे जो है फीचर आएंगे। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बासठ। बासठ नंबर प्रश्न में कह रहा है कि मिश्र धातु में साथियों, मिश्र धातु की यहाँ पे आपसे बात कर रहा है। मिश्र धातु में डैश के सापेक्ष अनुपात को बढ़ाने की प्रक्रिया पेंटिशन प्रक्रिया कहलाती है। तो साथियों इस दौरान जो है चांदी हो जाएगा, ठीक है। मिश्र धातु में चांदी की सापेक्षा, चांदी की सापेक्ष अनुपात को बढ़ाने की प्रक्रिया को पैटिंसन प्रक्रिया के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या तिरसठ, परमाणु ऊर्जा पैदा करने के लिए किस खनिज का उपयोग किया जाता है? इसके लिए साथियों यूरेनियम का यूज किया जाता है। परमाणु ऊर्जा के निर्माण में वर्तमान समय में यूरेनियम धातु के खनिज का उपयोग किया जाता है। यूरेनाइन जो है, यूरेनाइट तथा पीच ब्लाइंड में यूरेनियम के ऑक्साइड की मात्रा उनहत्तर से साथियों उनहत्तर से कुल इक्यानवे प्रतिशत तक होती है। यूरेनियम के प्रमुख खनिज है पीच ब्लेंड। आप जानते होंगे यूरेनियम का प्रमुख खनिज जो है वह क्या है? पीच ब्लेंड। पीच ब्लेंड इसका प्रमुख जो है साथियों इसका खनिज है। प्रश्न संख्या चौंसठ। चौंसठ नंबर प्रश्न में कह रहा है कि मानव शरीर में निम्न में से क्या ल्यूकीमिया से प्रभावित होता है? तो ल्यूकीमिया साथियों एक ब्लड कैंसर का प्रकार है, यानी कि रक्त से इसका संबंध है, ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न संख्या पैंसठ, सुपरसोनिक विमान किसको हानि पहुंचाता है? सुपरसोनिक विमान के द्वारा साथियों ओजोन मंडल को यहाँ पे क्षति पहुंचाई जाती है। ओजोन मंडल में क्या होता है? छिद्र होता है। प्रश्न संख्या छियासठ, एक खाद्य श्रृंखला के कुछ ही चरण होते हैं क्योंकि हर चरण में ऊर्जा क्या होता है साथियों? घटती रहती है। हर चरण में ऊर्जा जो है इसमें घटती है। प्रश्न संख्या सड़सठ, बिहार की आर्थिक समृद्धि डैश के विकास पर आधारित है। तो यहाँ पे साथियों कृषि पर डिपेंड होती है। भारत की जो इकोनॉमिकल जो है वह ग्रोथ है वह कृषि पर आधारित है, कृषि के डेवलपमेंट पर यह डिपेंडेंट है। प्रश्न संख्या अड़सठ, बिहार के अधिकांश भाग आच्छादित है तो कछारी मिट्टी है। बिहार के अधिकांश भाग में कछारी मिट्टी पाई जाती है। प्रश्न संख्या उनहत्तर, हाल ही में किस राज्य सरकार ने नमो शेतकारी महासम्मान योजना शुरू की है? तो यह जो है नमो शेतकारी महासम्मान योजना की शुरुआत जो है साथियों महाराष्ट्र में की गई है। महाराष्ट्र सरकार की यह एक वित्तीय योजना है जिसके तहत राज्य में एक करोड़ से अधिक किसानों को रुपए छः हजार का भुगतान किया जाएगा इस योजना के तहत। प्रश्न संख्या सत्तर, किस रेलवे जोन ने शहीदों के नाम पर ट्रेनों के इंजनों का नामकरण किया है? तो यह किया गया है उत्तर रेलवे के द्वारा। इन्होंने अपने ट्रेन के इंजनों का निर्माण जो है यानी कि नामकरण जो है वह शहीदों के नाम पर किया है। प्रश्न संख्या इकहत्तर, केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान यानी कि सी आई I L इनमें से किस भारतीय राज्य में स्थित है? केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान साथियों कर्नाटक में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या बहत्तर, जी गुरुत्वाकर्षण का मान आर त्रिज्या के मान के अनुसार बदलता है। किसी छात्र को जी का मान कहाँ पर न्यूनतम होता है साथियों? तो यह भूमध्य रेखा का ही है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अथवा साथियों अगर विषुवत रेखा रहता, ठीक है, विषुवत रेखा, इसे भूमध्य रेखा को विषुवत रेखा के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे साथियों जी का मान जो है वह न्यूनतम होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तिहत्तर, इनमें से कौन सा सुधार आंदोलन वर्ष अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिंक के कार्यकाल में, कार्यकाल के दौरान हुआ था अथवा संपन्न हुआ था? तो साथियों इन्होंने अठारह सौ उनतीस में जो है सती प्रथा का पर प्रतिबंध लगाया था राजा राम मोहन राय के सहयोग से। राजा राम मोहन राय के सहयोग से इन्होंने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा पर रोक लगाया था। बहुत ही नेक काम था इनका। प्रश्न संख्या चौहत्तर, इनमें से किस खिलाड़ी ने आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2019 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का पुरस्कार जीता था? तो साथियों प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट 2019 जो है आईसीसी क्रिकेट विश्व कप में केन विलियमसन बने थे, जो कि न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के कप्तान थे। और साथियों विलियमसन को यह पुरस्कार पूर्व भारतीय दिग्गज क्रिकेट सचिन तेंदुलकर के हाथों में, हाथों से मिला था। प्रश्न संख्या पचहत्तर, भारत का पहला परमाणु विस्फोट स्थल पोखरण किस राज्य में स्थित है? तो साथियों यह पोखरण जो है राजस्थान में है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर है और यह साथियों पाकिस्तान से सटा हुआ है। प्रश्न संख्या छिहत्तर, भारतीय लोगों के लिए अपेक्षाकृत अधिक स्वतंत्रता की मांग करने हेतु स्वराज पार्टी की स्थापना की गई थी। गया में स्वराज पार्टी का गठन कब हुआ था? तो साथियों गया में स्वराज पार्टी का गठन 1923 में किया गया था और इसे जो है साथियों 1 जनवरी 1923 को, 1 जनवरी 1923 को सी आर दास यानी कि चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा, मोतीलाल नेहरू के द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी। प्रश्न संख्या सतहत्तर, सेवेंटी सेवन नंबर प्रश्न में साथियों पूछा गया है कि पानीपत की तीसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? साथियों पानीपत की तीसरी लड़ाई जो है सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह अब्दाली और साथियों मराठा सेनापति सदाशिव, सदाशिव राव भाव के मध्य लड़ा गया था। ठीक है, प्रश्न संख्या अठहत्तर। अठहत्तर नंबर प्रश्न में पूछा गया है कि उन्नीस सौ सतासी में किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत गोवा को विधानसभा युक्त पूर्ण राज्य बनाया गया था और दमन और दीव को केंद्र शासित प्रदेश के रूप में गठित किया गया था। तो साथियों, संविधान का जो छप्पनवां संशोधन अधिनियम था साथियों, उस छप्पनवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के अंतर्गत भारत सरकार के केंद्र शासित प्रदेश गोवा, दमन व दीव, ठीक है, कहाँ है? गोवा, दमन और दीव, इनको साथियों केंद्र शासित प्रदेश के रूप में छप्पनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ सतासी के द्वारा इसको गठित किया गया था। प्रश्न संख्या उन्नासी, उन्यासी नंबर प्रश्न में है कि 2020 में वैश्विक भुखमरी सूचकांक यानी कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत किस स्थान पर था। इस दौरान साथियों भारत का कुल 107 देशों में चौरानवां स्थान था। यह 2020 के संदर्भ में पूछा गया था। भारत को ग्लोबल हंगर इंडेक्स पैमाने में 27.2 के स्कोर के साथ गंभीर श्रेणी में रखा गया था। 2021 में 116 देशों में 2021 में 116 देशों में भारत को 101 स्थान प्राप्त हुआ था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 80, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है साथियों? इसे मनाया जाता है 8 सितंबर को। इंटरनेशनल लिटरेसी डे 8 सितंबर को मनाया जाता है। पहला अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस साल 1966 में मनाया गया था। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 2021 की थीम मानव केंद्रित पुनर्प्राप्ति के लिए साक्षरता डिजिटल विभाजन को कम करने का विषय पर आधारित है। प्रश्न संख्या इक्यासी, किस देश को जोगियों का देश यानी कि हर्मिट किंगडम के नाम से जाना जाता है? तो साथियों नॉर्थ कोरिया, जिसे जोगियों का, जोगियों का देश कहा जाता है। प्रश्न संख्या बिरासी, डैश को पेरिस समझौते को संयुक्त राष्ट्र के न्यूयॉर्क स्थित मुख्यालय में पृथ्वी दिवस के अवसर पर हस्ताक्षर के लिए रखा गया था। प्रश्न में कह रहा है साथियों, यह जो है 22 अप्रैल 2016 को पेरिस समझौते को संयुक्त राष्ट्र के न्यूयॉर्क स्थित मुख्यालय में पृथ्वी दिवस के अवसर पर एग्रीमेंट के लिए हस्ताक्षर के लिए इसे रखा गया था। पेरिस समझौता जलवायु परिवर्तन संबंधी मुद्दों पर आधारित है। इन देशों के लिए कानूनी रूप से बाध्यकारी एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है। यह समझौता वर्ष 2015 में संयुक्त राष्ट्र के वार्षिक जलवायु सम्मेलन के दौरान एक सौ छियानवे पक्षों की ओर से 12 दिसंबर को पारित किया गया था। प्रश्न संख्या तिरासी, ब्रह्मपुत्र उन प्रमुख नदियों में से एक है जो कई सहायक नदियों के साथ कई देशों में प्रवाहित होती है। निम्नलिखित में से कौन सी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी नहीं है साथियों? तो दिबंग नदी, सुबनसिरी नदी और तीस्ता नदी जो है वह ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां है, जबकि तमसा नदी साथियों इसकी सहायक नदियां नहीं है। ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश की सीमा में जमुना के नाम से जानी जाती है, यानी कि जब बांग्लादेश में प्रवेश करती है साथियों तो ब्रह्मपुत्र को जमुना के नाम से जाना जाता है और यह दक्षिण में बहती हुई गंगा की मूल शाखा पद्मा के साथ मिलकर बंगाल की खाड़ी में जा मिलती है। प्रश्न संख्या चौरासी, डेनमार्क की संसद का क्या नाम है साथियों? डेनमार्क के संसद का नाम है फोकेटिंग, ऑप्शन नंबर डी। और प्रश्न संख्या पचासी, जो कि इस सेट का अंतिम प्रश्न होगा, जीके जीएस के संदर्भ में साथियों बात करें तो यह अंतिम प्रश्न है। इसके बाद हम लोग आपसे मिलेंगे इसके इसी सेट नंबर तीन के मैथ के प्रश्नों के साथ। तो अंतिम प्रश्न है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2024 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो इसका आयोजन साथियों पेरिस में होगा। 2024 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन फ्रांस की राजधानी फ्रांस की राजधानी पेरिस में आयोजित की जाएगी। ठीक है, तो चलिए साथियों, आप सभी लोगों का बने रहने के लिए सक्सेस प्लेटफॉर्म 2591 के चैनल पर आप सभी लोगों को बने रहने के लिए, सभी लोगों का प्यार देने के लिए साथियों बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसे अधिक से अधिक शेयर करेंगे और अगर सच में पहली बार है तो बिल्कुल से साथियों इसे खूब फैला दें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन में जाके ऑल को ऑन कर दें, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो वहाँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you so much, good night.